Good morning dear friends, I am Dr. Vinod Pankaj Mishra and you are welcome in my daily use advanced English. So dear friends, I am going to tell you the structure and example of this sentence. यदि क्या आप अंग्रेजी सीखना चाहते हैं, क्या आप क्रिकेट खेलना चाहते हैं, क्या आप कंप्यूटर चलाना चाहते हैं, इस प्रकार के यदि वाक्यों का ट्रांसलेशन करना चाहते हैं या इस प्रकार के सेंटेंस आप बनाना चाहते हैं तो इसके लिए मैं लेके आया हूँ इसका स्ट्रक्चर। क्या होता है इसका स्ट्रक्चर? सबसे पहले देखते हैं कि इसका स्ट्रक्चर किस प्रकार से होता है। तो इसका स्ट्रक्चर है, सबसे पहले लिखते हैं do you want to, do you want to, उसके बाद जो भी वर्ब होता है वो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं, फिर ऑब्जेक्ट लिखते हैं। ठीक है, तो जैसे लिखा हुआ है क्या आप इस प्रतियोगिता में भाग लेना चाहते हैं, तो सबसे पहले लिखेंगे डू यू वांट टू और उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। भाग लेने को बोलते हैं टेक पार्ट, तो टेक पार्ट हुआ, do you want to take part और ऑब्जेक्ट क्या है in this competition. So this is the structure. अब देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स कैसे। Do you want to verb first form plus object, क्या आप इस प्रतियोगिता में भाग लेना चाहते हैं। यदि ये लिखा हुआ है क्या आप इस प्रतियोगिता में भाग लेना चाहते हैं, तो सबसे पहले do you want to take part, फिर in this do you want to take part in this competition. अब देखते हैं कुछ एग्जाम्पल, जैसे क्या आप क्रिकेट खेलना चाहते हैं, तो do you want to play cricket, do you want to सब में रहेगा, उसके बाद वर्ब रखना है और ऑब्जेक्ट। क्या आप कंप्यूटर चलाना चाहते हैं, do you want to operate computer. क्या आप इसके बारे में जानना चाहते हैं, तो डू यू वांट टू लिखेंगे, जानने को नो बोलते हैं और इसके बारे में about it, do you want to know about it. Next sentence लिखा हुआ क्या आप इस खेल में भाग लेना चाहते हैं, तो डू यू वांट टू वो लिखेंगे ही, भाग लेने को बोलते हैं पार्टिसिपेट और इस खेल को in this game, do you want to take part in this game. तो इसी प्रकार के स्ट्रक्चर के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए Pankaj Institute Of English. और यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और यदि आप चैनल के लिए नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इस प्रकार के इंग्लिश के सेंटेंस आपके पास आते रहें। Thank you, have a great day.